आज देखिए हमारी led lcd tv रिपेयर में जो हमारा क्लास है, software का क्लास चल रहा है, software का क्लास चल रहा है। आज बताएंगे जो led lcd tv में, चाहे नार्मल led lcd tv हो या स्मार्ट टीवी हो या एंड्राइड टीवी हो, कोई भी टीवी हो, हम pendrive se software कैसे डालते हैं, यानी जो pendrive se software होता है हम pendrive se software उसमें कैसे डालते हैं। देखिए pendrive जो हमारी होती है, पहले ये जान लीजिए 100% में से 90% हमारी pendrive se software ले लेती है। प्रोग्रामर की हमारी कोई भी ज़रूरत नहीं होती है, चाहे R T eight zero nine H हो, चाहे R T eight zero nine F हो, चाहे यू एफ आई बॉक्स हो, कोई भी हो, प्रोग्रामर की हमारी ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर हमारी 100 में से 90% हमारी pendrive se software ले लेती है, क्या होता है 100 में से 90% हमारी pendrive से सॉफ्ट क्या होता है software हमारी ले लेती है। और देखिए जो 10% हमारी है software किसमें नहीं लेता है, 10% हमारी उसमें software नहीं लेता है जिसमें हमारी बूट फेलियर होती है। यानी जब बूट हमारी करप्ट हो जाती है तो क्या होगा उस केस में हमारी क्या देखने को मिलेगा। देखिए जब हमारी बूट करप्ट हो जाएगी, जो हमारी पिक्चर में क्या क्या पोजीशन आ सकता है, हो सकता है जो हमारी पिक्चर है कि नो डिस्प्ले होगा, बैकलाइट ओके होगा, बूट फेलियर होने पर हमारी ये भी हो सकता है कि बूट करप्ट हो। और क्या होगा, स्टैंड बाई जो लाइट होगी हमारी led lcd tv की, अगर हमारी स्टैंड बाई हो सकता है लाइट डिम जले बूट करप्ट होने से, या हो सकता है स्टैंड बाई ऑन न हो, यानी ये सब प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगा। अगर ये सब प्रॉब्लम है तो ये जान लीजिए कि बूट फेलियर है हमारी। बूट फेलियर पहचानने के लिए क्या करना है, हो सकता है देखिए एंड्राइड टीवी और स्मार्ट टीवी में देखा गया है कि नो डिस्प्ले होगी, यानी बैकलाइट ओके होगी, नो डिस्प्ले होगी, हमारी पिक्चर नहीं होगी, उसमें क्या है बूट फेलियर है। 100 में से 95% हमारी बूट फेलियर है, ये जान लीजिए। और हो सकता है जो हमारी लोगो स्टेबल होता है, और क्या होता है लोगो स्टेबल होता है, लोगो पर हैंग भी करता है, तो 100 में से 95% ये भी जान लीजिए कि उसमें बूट फेलियर है। यानी देखिए, और जो नार्मल led lcd tv होता है इसमें क्या होता है, जब हमारी बूट फेलियर होती है तो हो सकता है कभी कल जो इंडिकेटर लाइट होगा, यानी स्टैंड बाई जो लाइट होगी हमारी डिम जलेगी, या हो सकता है जो स्टैंड बाई हमारी लाइट है क्या होगा, स्टैंड बाई लाइट पूरी जलेगा, लेकिन क्या होगा सभी वोल्टेज ओके होने के बाद भी 3.3 volt, Vcore voltage, reset voltage, RAM voltage, ये सब ओके होने के बाद ये क्या होगा हमारी स्टैंड बाई जो होगी स्टैंड बाई ऑन नहीं होगी, ये सब देखने को मिलेगा। इसलिए वो क्या है बूट फेलियर है, यानी जिसमें हमारी बूट फेलियर होगी उसमें हमारी pendrive se software नहीं लगी। आज जो मेरा क्लास है pendrive का क्लास है, ये देखते रहिए। इससे पहले मैं बताना चाह रहा हूँ, देखिए ये वीडियो देख लेंगे तो ये pendrive से आप आंख मूंद के software कर सकते हैं, दुनिया की कोई भी software हो आंख मूंद के कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले मैं बताना चाह रहा हूं कि इससे पहले मैंने वीडियो बना लिया है जो हमारी एंड्राइड टीवी और स्मार्ट टीवी में software पड़ती है, उसमें कौन कौन सी पिन होती है, पूरी डिटेल देखिए आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, उसमें पूरा डिटेल है। यानी अगर ये वीडियो आप देख लेंगे तो एंड्राइड टीवी और स्मार्ट टीवी में जो software की software उसमें क्या होती है वो भी पूरा कर लेंगे। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाके देख सकते हैं। और देखिए नार्मल टीवी में भी जो हमारी क्या होता है, जो नार्मल टीवी में हमारी software होती है उसकी पूरी डिटेल देखिए स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, पूरी डिटेल जो होगी आप देख सकते हैं जाकर, मेरी डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाकर वहां से आप देख सकते हैं पूरी फॉल्ट आपको, यानी एंड्राइड टीवी और स्मार्ट टीवी में software कैसे पड़ता है, जो ई एम एम सी हमारी होती है वह कैसे काम करता है, क्या उसमें होता है, पूरी डिटेल उसकी मिलेगी। और जो नॉर्मल led lcd tv में software पड़ता है हमारी 25 सीरीज की, वो भी पूरा आपको डिटेल मिलेगा। देखिए स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहां से, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। और देखिए पैनल की led lcd tv की दुनिया की कोई भी पैनल हो, पैनल रिपेयर आपको वीडियो मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाकर देख सकते हैं। अगर ये वीडियो मेरा देख ले रहे हैं, पैनल जो फॉल्ट है, पैनल का मतलब अगर ये वीडियो अगर देख लेंगे तो 100 में से 100% हम कह सकते हैं कि आप पैनल रिपेयर आराम से कर सकते हैं, पूरी डिटेल आपको पैनल की मिल जाएगी। और ये भी है, ये डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी। और पावर सप्लाई यानी जो led lcd tv में हमारी पावर सप्लाई होती है एसएमपीएस, पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी, पूरी एकदम बेसिक जानकारी है। यानी हमारी वीडियो में आपको देखने को मिलेगा पूरी बेसिक जानकारी, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाकर वहां से आप देख सकते हैं। लेकिन देखिए हमारी अब क्लास क्या था, जो हमारी क्लास था software, जो pendrive से हमारी क्या होता है, pendrive से जो हमारी software होती है वह कैसे होती है। देखिए 100% में से क्या होगा, 100% में से हमारी 90% जो होगी pendrive से software ले लेगी। क्या होगा, 100% में से 90% हमारी pendrive से software ले लेगी, 10% उसमें नहीं लेगी जिसमें हमारी बूट फेलियर होगा। और बूट फेलियर पहचानने के लिए हमको क्या करना होगा, led lcd tv में जिसमें हमारी इंडिकेटर अगर डिम जल रही है तो समझ जाइए बूट फेलियर है। अगर स्टैंड बाई ऑन नहीं हो रही है तो बूट फेलियर है। अगर हमारी स्मार्ट टीवी में चाहे एंड्राइड टीवी में लोगो स्टेबल हो चुका है, यानी लोगो पर अगर मान लीजिए हैंग कर रहा है तो क्या होगा, हमारी जो उसकी यूजर फाइल होगी, डंप फाइल होगी, हो सकता है करप्ट हो गया हो, यानी उस क्या हो गया हो, वो करप्ट हो गया हो। इस प्रकार से जो हमारी फॉल्ट होगी, फॉल्ट देखने को मिलेगी। और देखिए जो pendrive होता है, pendrive में जो 90% हमारी software ले लेती है, उसमें क्या करना होता है, देखिए आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, ये देखते जाइए। जो यानी pendrive को क्या करना होता है, शुरू से देखिए, pendrive अगर नया खरीदेंगे तो उसको हम क्या सेटिंग करेंगे, देखिए स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, आप देखते रहिए। देखिए जो pendrive हमारी होगी, क्या करेंगे, जो pendrive होगी, pendrive को पहले लाएंगे लैपटॉप या कंप्यूटर में हम लगाकर उसे फॉर्मेट करेंगे, यानी क्या करेंगे, फॉर्मेट करेंगे बत्तीस पर, तभी जाकर हमारी software जो होगी, तभी जाकर software हमारी लेगी led lcd tv में। अगर उसे फॉर्मेट नहीं बत्तीस में करेंगे तो software नहीं लेगी। और जो pendrive हमारी होगी बत्तीस जीबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, सोलह जीबी, बत्तीस जीबी, एट जीबी, यही होना। बत्तीस ज़्यादा, अगर बत्तीस जीबी से ज़्यादा ले लेंगे चौंसठ जीबी तो software नहीं लेगा, ये बात याद रखिए। और देखिए आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है उसे फॉर्मेट हम कैसे करेंगे, यानी जो फॉर्मेट होगा हम फॉर्मेट लैपटॉप या कंप्यूटर, देखिए लैपटॉप से ये करके दिखा रहे हैं। ये देखिए जो हमारी फॉर्मेट होगी, यानी जो pendrive की फॉर्मेट होगी, pendrive की फॉर्मेट हम कैसे करेंगे, उसमें जाकर क्या करेंगे, देखिए pendrive में जा रहे हैं, वहाँ पर राइट क्लिक किया, राइट क्लिक करने के बाद क्या हुआ, राइट जब क्लिक कर दिया मैंने तो वहाँ पर देखिए दिखाई दे रहा है बत्तीस, जो हमारी एरो दिखाई दे रहा है लैपटॉप का, देखिए बत्तीस दिखाई दे रहा है। बत्तीस पे क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे और यहाँ ओके कर देंगे। इससे क्या हो जाएगा, हमारी फॉर्मेट हो जाएगा। अब इससे क्या होगा कि कोई भी led lcd tv में अगर हम software डालते हैं तो software क्या होगा, ले लेगा। अब देखिए क्या करना है, क्या करेंगे, pendrive को अब फॉर्मेट कर लिए हैं, जो software हमको डालना है क्या करेंगे, हम अब लैपटॉप में लगा लेंगे और जो software हमको led lcd tv में डालना है तो उसको क्या करेंगे, pendrive को पहले हम क्या करेंगे, pendrive में देखिए कभी भी software कॉपी करते समय कोई फोल्डर नहीं बनना चाहिए और कोई आर ए आर फाइल या जिप फाइल नहीं होनी चाहिए। यानी software कॉपी करते समय pendrive में हमें ये बात ध्यान रखना होगा कि जो pendrive होती है, pendrive के अंदर हमें कभी भी अगर software कॉपी करना है तो फोल्डर नहीं बनाना है, आर ए आर फाइल या जिप फाइल से बाहर रखना है, तभी ही हमारी led lcd tv जो होगी software लेगी। और software लेने के लिए देखिए क्या होता है, ये तो हमारी क्रिया हो गई। पहला क्या था, फॉर्मेट मैंने बत्तीस पर कर लिया, और दूसरा क्या हुआ, कोई भी software अगर हम कॉपी कर रहे हैं तो क्या होगा, हमको फोल्डर से बाहर रखना है, आर ए आर फाइल से बाहर रखना है, जिप फाइल से बाहर रखना है। और कभी भी देखिए pendrive में कॉपी करते समय अगर हमारी बिन फाइल यानी स्मार्ट टीवी या एंड्राइड टीवी की अगर बिन फाइल है, अगर उसमें रेफ लिखा है, देखिए आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, क्या स्क्रीन पर आपके दिखाई दे रहा है, अगर रेफ लिखा है क्या होगा, अगर हमारी रेफ लिखी है तो उसे क्या करेंगे, कॉमन pendrive से software लेने के लिए कॉमन होता है यस ओ यस, देखिए आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। यानी अगर हमारी जो रेफ लिखी होगी, रेफ की जगह पर क्या करेंगे हम, यस ओ यस लिखेंगे, तभी ही हमारी pendrive से software लेगी। और देखिए कभी भी pendrive से जो software हमारी होती है, pendrive में जब software हम कॉपी कर लिए हैं उसको निकालते समय देखिए आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है लैपटॉप से कैसे कर रहे हैं, pendrive से क्या करेंगे, pendrive को निकालते समय हमें सेफली रिमूव करना है, यानी क्या है, सेफली रिमूव करना है। pendrive को निकालते समय हमें देखिए राइट क्लिक करेंगे, लैपटॉप की राइट क्लिक करके उसमें क्या जाएंगे, इजेक्ट जाएंगे। क्या होगा, इजेक्ट। इजेक्ट करके जब हम बाहर लाएंगे क्या होगा, जब pendrive को software कॉपी करने के बाद यानी सेफली हमें रिमूव करना है तो क्या करेंगे, लैपटॉप का राइट क्लिक करेंगे बटन, उसके बाद क्या देखिए आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, उसके बाद क्या करेंगे, इजेक्ट। इजेक्ट बटन दबाकर क्या करेंगे हम इजेक्ट बटन जब दाब देंगे तो क्या होगा, जो लैपटॉप और pendrive की उसके अंदर जो pendrive में software कॉपी है सेफली रिमूव हो जाएगी, यानी लैपटॉप और pendrive की कनेक्शन हटा देगा, यानी इस इजेक्ट करने से हट जाएगा। इससे क्या होगा, जो सेफली रिमूव उसमें, यानी जो सेफली हमारी software थी उसमें कॉपी हो गया, उसको pendrive को निकाल लेंगे। और pendrive को देखिए, कभी भी software करते समय एलईडी एलसीडी टीवी में हमें ये बात को ध्यान रखना होगा कि जो pendrive से हमारी software होती है, कभी भी pendrive से software करते समय लाइट नहीं भागना चाहिए। यानी pendrive से आप software कर रहे हैं तो उसके लिए क्या होना चाहिए, इन्वर्टर होना चाहिए। यानी इन्वर्टर अगर नहीं है तो ये मिनिमम बात को ध्यान रखना होगा कि अब जब pendrive से software कर रहे हैं तो लाइट नहीं भागना चाहिए। अगर लाइट भागता है तो क्या हो जाएगा हमारी, अगर एंड्राइड टीवी और स्मार्ट टीवी है तो क्या हो जाएगा, हमारी बूट फेलियर हो जाएगा। तो हमको ई एम एम सी करना पड़ेगा, यानी हमें प्रोग्रामर से करना होगा। अगर नार्मल टीवी है तो उसमें भी हमें क्या होगा, बूट फेलियर हो जाएगा, प्रोग्रामर से ही करना पड़ेगा, उसे इरेज करके प्रोग्रामर से करना पड़ेगा। यानी pendrive से software करते समय कभी भी हमको ये बात को ध्यान रखना होगा कि अगर pendrive से software करते समय अगर लाइट भाग जाता है, क्या होगा, pendrive से software करते समय अगर लाइट भाग जाता है तो उस केस में हमारा क्या होगा, अगर लाइट भाग जाता है तो हमारी बूट फेलियर हो जाएगी। और बूट फेलियर की वजह से क्या होगा, हमारी क्या होगा, जब बूट फेलियर होगी, जब बूट फेलियर होगी तो हमारी pendrive से software नहीं लेगा, उसके लिए हमको प्रोग्रामिंग करना पड़ेगा। अगर हमारी नार्मल एलईडी एलसीडी टीवी है तब तो आसानी से आप कर सकते हैं, आईसी निकाल के कर सकते हैं प्रोग्रामर में। लेकिन ई एम एम सी यानी एंड्राइड टीवी और स्मार्ट टीवी है तो ई एम एम सी आपको करना पड़ेगा, जीटेक करना पड़ेगा, यानी आईसी निकाल के आपको निकाल के करना पड़ेगा, यानी पूरा आपको सिस्टम में करना पड़ेगा। ये बात के ध्यान रखिए, pendrive से software कॉपी करते समय ये सब आपको ध्यान रखना है। और कभी भी pendrive से software करते समय लाइट नहीं भागना चाहिए, यानी जहां इन्वर्टर का कनेक्शन हो वहां से करना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, हमारी बूट फेलियर हो जाएगा। ये भी बात ध्यान रखिए, अगर pendrive में आपने गलत फाइल कॉपी कर लिया, यानी जो हमारी एंड्राइड टीवी या स्मार्ट टीवी या नार्मल टीवी में जो software चाहिए था, अगर आपने pendrive में गलत software कॉपी कर लिया है तो उसके इसमें क्या होगा, हमारी बूट फेलियर हो जाएगी। क्या होगा, बूट फेलियर हो जाएगी। ये सब आपको बात को ध्यान रखना होगा। यानी pendrive से software जो होती है हमारी 100 में से 90% ले लेती है, हमको कोई भी प्रोग्रामर की जरूरत नहीं होती है, चाहे R T eight zero nine H हो, चाहे R T eight zero nine F हो, चाहे यू या फाइव बॉक्स हो, कोई भी बॉक्स हो, हमारी कोई भी जरूरत नहीं पड़ती है। आराम से हम pendrive से software कर सकते हैं। pendrive देखिए, ये बात हमको एकदम ध्यान रखना होगा, जो pendrive से software होता है, क्या होता है, जो हमारी pendrive से software होती है, कभी भी pendrive से software करते समय लाइट नहीं भागना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, हमारी बूट फेलियर हो जाएगी, यानी बीच में बंद नहीं होना चाहिए। जब तक software हमारी हो ना जाए तब तक क्या होगा, हमारी लाइट नहीं भागना चाहिए। जो देखिए इंडिकेटर का हमारी लाइट होती है, जब software pendrive से लेगा तो क्या होगा, जब pendrive se software हमारी लेगी तो जब लगा देंगे pendrive से, देखिए कभी भी ये आपको बात बता दे, अगर नार्मल एलईडी एलसीडी टीवी है, अगर हम pendrive से उसमें सॉफ्टवेयर कर रहे हैं तो टीवी को बंद करेंगे, टीवी को बंद करने के बाद pendrive लगा देंगे, उसके बाद क्या करेंगे, टीवी को ऑन करेंगे, तो क्या होगा, हमारी सॉफ्टवेयर लेने लगेगी। लेकिन देखिए स्मार्ट टीवी और एंड्राइड टीवी में अगर pendrive se software कर रहे हैं तो किसी किसी में आपको क्या करना होगा, pendrive लगाने के बाद जो उसका पावर बटन होता है यानी आना बटन होता है, उस बटन को दाबे रहेंगे, उसके बाद pendrive उसमें लगा देंगे, उसके बाद क्या करेंगे, टीवी को ऑन करेंगे और पावर बटन जो होगी तब तक नहीं उसको छोड़ेंगे जब तक हमारी पेन, जब तक हमारी pendrive se software लेने लेने न लगे। ये बात को आपको ध्यान रखना होगा। यानी स्मार्ट टीवी या एंड्राइड टीवी में सॉफ्टवेयर pendrive से ज़्यादातर हमारी पावर ऑन जो आना बटन होता है उसे दाबना पड़ता है। यानी pendrive लगाया, पावर आना बटन दाबा, उसके बाद टीवी को क्या किया, ऑन कर दिया। जब तक उसको नहीं छोड़ेंगे, यानी तब तक नहीं छोड़ेंगे जब तक हमारी pendrive se software लेने न लगे। ठीक है, इस प्रकार से होता है। जब pendrive se software लेता है तो क्या होता है, हमारी जो लाइट होती है ब्लिंक करती है, जो indicator light stand by indicator होती है वो ब्लिंक करती है, red green red green red green. जब ऐसा एक समय आता है कि तेजी से ब्लिंक करने लगता है, तेजी से ब्लिंक करेगा, यानी रेड ग्रीन रेड ग्रीन तेजी से ब्लिंक करके खत्म हो जाएगा, तब ये आप समझ जाइए कि हमारी pendrive जो है पूर्ण हो चुकी है। इस प्रकार से हमारी pendrive se software पड़ता है, पूरी डिटेल इस प्रकार से है।